विशेष राज्य का दर्जा, विशेष श्रेणी का दर्जा, स्पेशल स्टेट स्टेटस, ये काफी चर्चा में बना रहता है। और आप देखिए उड़ीसा हो, बिहार हो या आप देखिए आंध्र प्रदेश हो, ये राज्य काफी बार मांग भी करते रहे हैं और लंबे समय से मांग कर रहे हैं कि हमें विशेष राज्य का दर्जा दीजिए। और यहाँ जो राजनीति आप लोग देखते हैं वो भी विशेष राज्य के दर्जे के आसपास ही घूमती हुई दिखाई देती है। तो आज हम लोग विशेष राज्य के दर्जा क्या होता है, इसके फायदे क्या हैं, इन सब पर एक सामान्य जानकारी हम लोग देख लेंगे। और इस तरह के टॉपिक से आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, फिर चाहे आप लोग सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हो, स्टेट PCS की तैयारी कर रहे हो या वनडे एग्जाम की तैयारी कर रहे हो। तो आप देखेंगे कि अभी हाल ही में ये चर्चा में इसलिए भी बना हुआ है क्योंकि जो हमारी वित्त मंत्री साहिबा हैं, इन्होंने कहा है कि केंद्र किसी भी राज्य के लिए विशेष श्रेणी के दर्जे की मांग पर विचार नहीं करेगा, क्योंकि चौदहवें वित्त आयोग ने स्पष्ट रूप से कहा है कि विशेष दर्जा नहीं दिया जा सकता है। अब आप लोग कहोगे कि ये वित्त आयोग क्या है? आपको मालूम होना चाहिए कि जो पैसे के बंटवारे की बात होती है ना, यही काम करता है। और वित्त आयोग एक संवैधानिक संस्था है। संविधान के अनुच्छेद 280 को अगर आप लोग देखेंगे ना तो वित्त आयोग की स्थापना की बात कही गई है और इसकी स्थापना 22 नवंबर 1951 में हुई थी। नई दिल्ली में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। पहले अध्यक्ष जिसके केसी नियोगी थे और वर्तमान में आप देखेंगे एन के सिंह है, पंद्रहवें अध्यक्ष, ठीक है। और विशेष श्रेणी का दर्जा केंद्र द्वारा निर्धारित उन राज्यों का एक वर्गीकरण है जो भौगोलिक और सामाजिक आर्थिक नुकसान का सामना करते हैं और संविधान विशेष श्रेणी का दर्जा के लिए प्रावधान नहीं करता है। जो हमारा संविधान है ना, ये आप देखेंगे विशेष राज्य की कोई बात नहीं करता है राज्यों को। यह वर्गीकरण बाद में उन्नीस सौ उनहत्तर में पांचवें वित्त आयोग की सिफारिशों के आधार पर किया गया था और पहली बार उन्नीस सौ उनहत्तर में जम्मू कश्मीर, असम, नागालैंड को यह दर्जा दिया गया था। पहली बार तीन राज्यों को मिला था, इसमें जम्मू कश्मीर शामिल है आपका, और आप देखेंगे कि आपका असम है और नागालैंड है। और पूर्व में योजना आयोग की राष्ट्रीय विकास परिषद द्वारा योजना के तहत सहायता के लिए स्पेशल यानी कि विशेष श्रेणी का दर्जा प्रदान किया गया था। और योजना आयोग आपका, आप सभी जानते हैं कि योजना आयोग को प्रतिस्थापित करके अब नीति आयोग आ चुका है 2015 में। असम, नागालैंड, हिमाचल प्रदेश, मणिपुर, मेघालय, सिक्किम, त्रिपुरा, अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम, उत्तराखंड और तेलंगाना सहित 11 राज्यों को विशेष श्रेणी का दर्जा दिया गया है वर्तमान में। इन सभी राज्यों को भी आप लोग याद रखिएगा। तेलंगाना भारत के सबसे नवीन राज्यों का यह दर्जा दिया गया था और क्योंकि इसे आंध्र प्रदेश राज्य से अलग किया गया था 2014 में। देखिए तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद है, इसकी सीमा महाराष्ट्र, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश और छत्तीसगढ़ से लगती है।
और आप देखेंगे कि चौदहवें वित्त आयोग ने पूर्वोत्तर और तीन पहाड़ी राज्यों को छोड़कर अन्य राज्यों के लिए विशेष श्रेणी का दर्जा समाप्त कर दिया और इसने सुझाव दिया था कि प्रत्येक राज्य के संसाधन अंतर को कर हस्तांतरण के माध्यम से भरा जाएगा। केंद्र से कर राजस्व में राज्यों की हिस्सेदारी को 32 परसेंट से बढ़ाकर 42 परसेंट करने का आग्रह किया गया था। और विशेष श्रेणी के राज्य स्थिति से अलग है जो बड़े हुए विधायी और राजनीतिक अधिकार प्रदान करती है, जबकि विशेष श्रेणी का दर्जा केवल आर्थिक और वित्तीय पहलुओं से संबंधित आप लोग देखते हैं। उदाहरण के लिए अनुच्छेद 370 के निरस्त होने से पहले जम्मू कश्मीर को विशेष दर्जा मिला हुआ था। विशेष दर्जा अलग होता है और विशेष श्रेणी में विशेष राज्य का दर्जा अलग होता है और विशेष श्रेणी का दर्जा अलग होता है, ठीक है। और इसमें आप देखेंगे निर्धारक क्या है, किसी राज्य को अगर विशेष राज्य की श्रेणी में शामिल करना है तो क्या क्या इसके आधारित थे, आधार क्या क्या देखे जाते हैं। पहाड़ी इलाका होना चाहिए, कम जनसंख्या घनत्व होना चाहिए या जनजातीय जनसंख्या का बड़ा हिस्सा होना चाहिए, पड़ोसी देशों के साथ सीमाओं पर सामरिक स्थिति लगी होनी चाहिए, आर्थिक और आधारभूत संरचना में पिछड़ापन होना चाहिए, राज्य के वित्त की अव्यवहार प्रकृति होनी चाहिए। अब आप देखिए बिहार को कहते हैं कि पिछड़ा हुआ है इसलिए उसे वो मांगता रहता है। और विशेष श्रेणी के फायदे क्या होते हैं, लाभ क्या होते हैं, क्योंकि आप देखिए अगर कोई फायदा नहीं होता तो कोई भी राज्य ये विशेष श्रेणी की बात करता ही नहीं, विशेष श्रेणी के दर्जे की बात करता ही नहीं। तो अन्य राज्यों के मामले में आप देखिए 60 या 75% की तुलना में केंद्र प्रायोजित योजना में आवश्यक निधि का 90% विशेष श्रेणी के राज्यों को भुगतान किया जाता है। यानी कि कहने का मतलब ये है, अगर कोई केंद्र प्रायोजित योजना है तो बाकी राज्यों में आप देखेंगे साठ से पचहत्तर, साठ या पचहत्तर परसेंट देने की बात होती है कि अनुदान एक तरह से आप देखिए उसमें, और जो आवश्यक विशेष श्रेणी का दर्जा मिल जाता है ना तो उसके तहत आप देखिए नब्बे परसेंट केंद्र सरकार उसे देती है फायदा, और जबकि शेष निधि राज्य सरकारों द्वारा प्रदान की जाती है। फिर से आप लोग समझ लीजिए इसे, जिस राज्य को विशेष श्रेणी का दर्जा मिल चुका है उसे आप देखिए सौ रुपए की अगर कोई योजना है तो वहां कितना नब्बे रुपया तो केंद्र सरकार देगी, दस रुपया उसे खर्च करने पड़ेंगे। और जिसे विशेष श्रेणी का दर्जा नहीं मिला हुआ है वहां आप देखिए कि साठ से पचहत्तर रुपए देगी केंद्र सरकार, बाकी का आप देखेंगे उस राज्य को खर्च करना पड़ेगा। वित्तीय वर्ष में आप व्यय निधि व्यपगत नहीं होती है और इसे आगे बढ़ाया जाता है। और इन राज्यों को उत्पाद शुल्क और सीमा शुल्क, आयकर और निगम कर में महत्वपूर्ण रियायतें प्रदान की जाती हैं। और केंद्र के सकल बजट का तीस प्रतिशत विशेष श्रेणी के राज्यों को प्रदान किया जाता है। तो ये फायदे हैं।
और विशेष श्रेणी के दर्जे से संबंधित चिंताएं क्या है? यह केंद्रीय वित्त पर दबाव में वृद्धि करता है, पैसे का बोझ पड़ेगा। साथ ही एक राज्य को विशेष दर्जा देने से दूसरे राज्य भी ऐसी मांग करते करने लगते हैं, मध्य प्रदेश करता ही रहता है। उदाहरण के लिए आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, बिहार द्वारा की जाने वाली मांगें। और जैसा कि चौदहवें वित्त आयोग ने सुझाव दिया था कि राज्यों को कर हस्तांतरण बढ़ाकर बयालीस परसेंट कर दिया गया है और इसे पंद्रहवें वित्त आयोग द्वारा भी जारी रखा गया है, ताकि आप देखेंगे विशेष श्रेणी special status का विस्तार किए बिना संसाधन भिन्नता अंतर को कम किया जा सके। चलिए, तो इस तरह से आप लोग इतनी जानकारी याद रखिएगा। और अगर क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में पूछा जाएगा तो आप लोग आसानी से उसका जवाब भी दे पाएंगे, ठीक है। और भी कोई अगर कहीं किसी टॉपिक में परेशानी हुआ करे तो उसका नाम आप लोग नीचे लिख दिया करिएगा, उसके बारे में भी हम लोग बात कर लिया करेंगे, ठीक है।